हाँ दोस्तों, मैं हूं Nibash Ray, YouTube channel Nibash Ray में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों से जो वीडियो शेयर कर रहा हूं, उस वीडियो में हम कुछ पौधे का कलेक्शन आज लोग आप लोगों के लिए लेके आया हूं। जो पौधा आप बड़े आराम से आपके गार्डन में शामिल कर सकते हैं, जो लगातार फूल देने वाले पौधे होंगे, जो साल भर कभी फूल खाली नहीं होंगे, इस टाइप के कुछ पौधे के बारे में आप लोगों को मैं जानकारी दूंगा। जो सबसे पहले मैं लूँगा गुड़हल का नाम, क्योंकि गुड़हल एक ऐसा पौधा है जो लगातार फूल देते हैं और गुड़हल कोई प्रकार के होते हैं। तो उसके बाद दोस्तों दूसरा पौधा रहेगा एलोमुंडा। एलोमुंडा का भी कोई ब्रीड रहते हैं जो लगातार फूल देते हैं और ये लोकल है, ये ये क्या है, देसी ब्रीड का है, इसीलिए ये बेलनुमा होते हैं। काफ़ी ऊपर चढ़ाना पड़ता है इसको, चढ़ने के लिए कुछ जगह बना के देना पड़ता है। लेकिन इसका एक वैरायटी है, येलो कलर का आता है, जो बोनसाई आइटम में है, जो आप गमले में लगाने से बहुत सुंदर होता है, जो कि मतलब इतना सुंदर रहेगा कि फूल मान लो उसके ऊपर फूलों का बरसात हो रहा है। तो ये इस टाइप का जो इसका जो येलो कलर का होता है, ये भी, ये जो कलर आप देख रहे हैं हल्का बैंगनी कलर में, ये भी बहुत सुंदर फूल देते हैं, लगातार फूल देते हैं, कभी खाली नहीं होते हैं। लगातार जैसे साल में तीन सौ पैंसठ दिन कभी आपका पौधे खाली नहीं आए दिखेगा, हमेशा फूल ही फूल नज़र आएगा दोस्तों। तो ये देखिए उसका ये देसी ब्रीड का येलो कलर है, ये ये भी बहुत सुंदर ही फूल देंगे आपको, लगातार फूल देंगे ये। और ये बहुत क्वांटिटी में भी देते हैं, क्योंकि ये फूल जैसे ये एक दिन एक एक गुच्छे में दो तीन चार फूल भी खिल जाते हैं इसका। तो दोस्तों ये फूल अगर आप आपके गार्डन में लगाते हैं तो बहुत सुंदर होंगे। लेकिन ये एक बेलनुमा पौधा है, आप ध्यान रहे कि इसको ऐसे जगह लगाना चाहिए किसी झाड़ पर, किसी पेड़ पर या किसी बाउंड्री के ऊपर चढ़ जाए। तो जो बोनसाई एलामुंडा का बात कर रहा था वो पौधा है ये। इसमें अभी फ़िलहाल फूल नहीं है, लेकिन फूल के साथ मैं आपको पौधा दिखा नहीं पाया। ये पौधा लगाने से आपके पास ये जैसे ज़मीन मिल जाएगा तो इसमें फूल आ जाएगा। ये पॉलीथीन में है। इसलिए दोस्तों जब भी गार्डन में पौधा लगाए तो ऐसा पौधा लगाए जो आपका मतलब बारह महीने फूल दे और मेंटेनेंस कम हो। ये मिनी चांदनी है दोस्तों। ये मिनी चांदनी का फूल अगर आप आपके गार्डन में लगाते हैं तो सदाबहार आइटम है, ये लगातार फूल देंगे, ज़्यादा हाइटेड नहीं होते ये पौधा और मेंटेनेंस एकदम लो मेंटेनेंस है। एक पानी और हल्का फुल्का एनपीके के अलावा आपसे कुछ नहीं मांगेंगे। तो बिना मेंटेनेंस वाली पौधा है, ज़िंदगी के भाग दौड़ में ज़्यादा तर क्या है पौधे में मेंटेनेंस देना भी उतना टाइम नहीं होता है। तो इसीलिए हम ऐसा पौधा हमारे गार्डन में ऐड करना चाहेंगे जो पौधा में मेंटेनेंस बहुत कम मांगे। तो दोस्तों मिनी चांदनी के अलावा बड़े चांदनी भी होते हैं, वो भी आप लगा सकते हैं। तो बड़े चांदनी में एरिया थोड़ा बड़ा होता है, जो देसी देसी होता है वो। और ये क्या है मिनी चांदनी क्या सीमित एरिया में आपको ज़बरदस्त फूल देंगे। इसको आप गमले में भी लगा सकते हैं, ज़मीन में भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये पौधा भी आप आपके गार्डन में ज़रूर शामिल करिए। तो मिनी चांदनी के बारे में क्या है, कभी कभी इसमें कीड़े लग जाते हैं, हल्का फुल्का कीटनाशक इसमें देने का ज़रूरत पड़ जाता है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कैक्टस का पौधा। ये देखिए कैक्टस, ये कोई कलर में होते हैं, ये छोटे बड़े फूल भी होते हैं इसका। ये वाइट कलर में आपको दिख रहा है, आगे आगे चल के मैं आपको हर कलर दिखाऊंगा। तो जैसे ये पौधा है, इसमें कांटेदार होती है, इसीलिए इसको ज़्यादा हाइट भी नहीं होता है। इसको गमले में भी लगा सकते हैं इसको, और ज़मीन में भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए इसका लाल कलर है ये। तो ये पौधा ये पौधा भी बहुत सुंदर है, ये सदाबहार आइटम है। बारिश में भी इसमें काफ़ी सुंदर फूल देते हैं और एकदम ज़्यादा गर्मी जब होते हैं उस समय भी ये बहुत सुंदर फूल देते हैं। ये वाइट कलर में है, ये थोड़ा वाइट कलर का फूल जो होता है वो थोड़ा छोटा छोटा होता है, लेकिन ये जो पिंक कलर का आप देख रहे हैं ये कलर का फूल थोड़ा बड़े होते हैं और ये काफ़ी दिन तक फूल जो है एक बार खिलने से काफ़ी दिन तक इसमें लास्टिंग भी करते हैं ये पौधा, मतलब ये फूल ये फूल जल्दी झड़ते नहीं। तो ये पौधा भी आप आपके गार्डन में ज़रूर शामिल करिए। आगे चल के मैं एक बेलनुमा एक पौधा दिखाऊंगा जिसके जो एक ज़मीन में रहता है, जैसे इसके लिए कोई मतलब बाउंड्री वगैरह नहीं चाहिए, ये अपने आप ज़मीन में फैलते जाते हैं और बहुत सुंदर फूल देते हैं। और ये पौधा इतने स्ट्रॉन्ग पौधा है कि ये मरते ही नहीं। ये एक बार लगा दिए मतलब आप उसको मारने चाहो तो मार भी नहीं सकते इसको। ये आपका छोटे छोटे फूल देते हैं, जैसे सूर्यमुखी फूल जैसा है ये, तो छोटे छोटे होते हैं ये और बहुत सुंदर होते हैं इसका फूल। लेकिन इसका एक ही प्रॉब्लम है, ये अगर आपका बगीचे में लगा दिए तो ये जंगल टाइप का बन जाएगा। इसलिए इसको अगर कभी भी लगाए तो गमले में लगाने का कोशिश करें, किसी सीमित एरिया में लगाने की कोशिश करें। उसके बाद दोस्तों भिनका, जिसे हम बारहमासी कहते हैं, ये तो शुरू से ही बहुत लोगों को पता है। ये पौधा जब तक है इसमें जान तब तक ये फूल देते रहेंगे। तो ये पौधा अक्सर अधिकांश लोगों के गार्डन में ये फूल हमें देखने को मिलते हैं। और ये एक ऐसा आइटम है, ये आइटम आपको हरा भरा भी रहता है, इसका पत्ता का भी बहुत अच्छा कलर रहता है, तो इसलिए फूल भी रहता है और हरा भरा हरियाली भी बनाए रखते हैं दोस्तों। ये पौधा भी आप आपके गार्डन में आप ज़रूर शामिल करिए, क्योंकि ये जो आइटम है ये बहुत पुराने दिनों से हम लोग ये हमारे गार्डन में लगा रहा है। दूसरा बात दोस्तों, ये देख रहे हैं आप एकजोरा का पौधा। एकजोरा का पौधा कोई प्रकार का होता है, हाइटलेस में भी होता है, हाइटेड में भी होता है। जो पौधा मैं अभी आपको लोगों को दिखा रहा हूँ ये एक हाइटेड पौधा है, ये बहुत बड़े बड़े गुस्से में इसका फूल आता है। तो ये फूल भी देखने में बहुत सुंदर होता है, ये लाल कलर में है, इसका बहुत कलर होता है। ज़्यादातर तो इस ये पौधा बोनसाई वाला जो होता है, जो गमले वाला आइटम होता है, वो आइटम लगाने का सबसे ज़्यादा ठीक रहता है। तो ये भी आप लगा सकते हैं अगर आपके पास पर्याप्त जगह है तो। दूसरा बात दोस्तों, मैं दूसरा फूल दिखाना चाहूँगा, इसे हम लोग कहते हैं गजरा नाम से इसको जाना जाता है। ये फूल बहुत स्ट्रॉन्ग फूल है, ये एक बार खिलता है तो कम से कम दो महीना तक ये फूल खिले हुए रहते हैं। इसके अंदर से एक लाल कलर का मस्त सुंदर देखिए एक फूल नज़र आ रहा है, फूल के अंदर से एक लाल कलर का फूल निकलते हैं इसमें। ये फूल दोस्तों इतना सुंदर है कि एक बार पौधे में खिल जाए तो मतलब ऐसा लगता है कि कुछ गुलदस्ता सजा के रखा है। तो दोस्तों ये फूल आपको हर एरिया में नहीं मिलते हैं, लेकिन ये वेस्ट बंगाल वाले साइड में ज़्यादा मिलते हैं ये, और उधर का ये आइटम है। आजकल पूरे भारतवर्ष में कहीं कहीं ये देखने को मिलते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लेंगे माल, मालती फूल, मधुमालती जो है, ये मधुमालती फूल भी बहुत अच्छा होता है। ये बेलनुमा होता है, इसको किसी झाड़ वाड़ में चढ़ना होता है या बाउंड्री के ऊपर चढ़ाना होता है। गमले में भी हो जाता है, लेकिन ये थोड़ा एरिया ले लेता है। उसके बाद दोस्तों हम इसे हमारे भाषा में, बांग्ला भाषा में इसको स्थल पद्म कहते हैं। ये पौधा काफ़ी बड़ा होता है, एक मान लीजिए एक छोटे मोटे आम झाड़ की तरह इतना बड़ा हो जाता है ये। इसके अगर कभी भी लगाए तो इसको आप ज़मीन में लगाते हैं तो कुछ एरिया वाली जगह में लगाए जहाँ इसका जगह मिल जाए। और गमले में भी हो सकता है ये, लेकिन गमले में भी बढ़िया फूल देता है, रोज़ फूल देते हैं। इसका खिला हुआ फूल मैं आज दिखा नहीं पाया आप लोगों को, क्योंकि सुबह इसका फूल उठाकर हमारे मंदिर में पूजा दे दिया है, तो पूजा में चढ़ा दिया उस फूल को। तो आधा खिला हुआ फूल आप लोगों को मैं आज दिखा रहा हूँ। तो आने वाला टाइम में कभी भी मैं वीडियो बनाऊँगा इस फूल के बारे में, तो खिला हुआ फूल दिखाने का ज़रूर कोशिश करूँगा।